तो बेटा होन बेटा उन्हों क्यारी सिगी कि जड़ी k दी वैल्यू है सा डेकोल, ओ सा डेकोल आई है, n pi, n pi अपाउन ए वैल्यू आई है, चीक है? इनिशली जदो असी पूरी एक्वेशन नों सॉल किता सीगा, तो उस ताइम ते असी जेड़ा k स्क्वेर है, ओन्हों असी फिल किता सी 2m e अपाउन h कट दा स्क्वेर, तो k स्क्वेर दी वैल्यू फिर रहा है कि ये सा डेकोल, चीक है ना? तो k स्क्वेर कर दो इदली साइटे, तो अडेकोल आजेगा, n स्क्वेर पाई स्क्वेर अपाउन a स्क्वेर इस इकोल टू 2m e अपाउन h कट दा स्क्वेर, तो e दी वैल्यू तो अडेकोल आजेगी, energy दी वैल्यू तो अडेकोल इदरो आएगी, h पहले n स्क्वेर लिक square तो एकोल इनर्जी दिया अलग लग वैलिई उसरी देख सकते हो कि पाई वी कॉंस्टन्ट है, एचकट भी कॉंस्टन्ट है, ठीक है, तो जेडा A है हो वी आ डिकोल इस पिक इस तो डिकोल कॉंस्टन्ट है कि शिरी ओ लिए बॉकस क्ल सी, जीरो तू असिलिया है, इसलिए एवी बॉक्सि लिएम ते गिया है ता है एम में जेड़ा है मास उद्धा पार्टिकल व भी साड़ेकुल कॉंस्टेंट ए इस सारियां चीजां साडेकुल कॉंस्टेंट ने एदि भिच तिरफ एक चीज वेरी कारी है वो मेरी कारी है साडेकुल N तो इधे एड़ N न है यह और सी बोलने है quantum number तो इस तरह जेड़ी energy है energy जेड़ी है ओ तो D depend का रही है N दे उपर rather N square दे उपर तो N दे उपर इस लिए जेड़ी energy है तो D ओ depend का रही है सब्टो पहली जेड़ी contrast है गाए quantum दा जेड़ा classical दे नाल वह ही आन्द है कि देखो ओ जड़ा जड़ा से क्लासिकल फिजिक से रिजल्ट किता सीगा ओदे अकॉडिंग है सीगा कि जड़ी इनर्जी ते कोई भी वैल्यू सकती है इस जड़ा पार्टिकल है ओदे कॉल बट हुन तुसी क्वांटम फिजिक से अकॉडिंग जड़ो इसनों पूरे नों सॉल्ट किता है तो तुसी देख सकते हो कि इनर्जी दिया कुछ के वैल्यू से डिया नहीं ओ सड़े कोल पॉसिबल है तो अगर मैं एन दी वैल्यू वान फिल कर दिया तो उस ताइम ते अगर मैं इनर्जी दू इवन फिल कर दिया तो मेरे कोल वैल्यू की आजेगी पाई स्क्वेर एच काट स्क्वेर अपॉन 2म ए स्क्वेर अगर मैं एन दी वैल्यू टू फिल कर दिया मतलब सेकिड इनर्जी स्टेट ओ तो अडिकोल की आएगी 2 the square, यानिके 4 ए बाकी pi square h cut square upon 2m a square तो अडिकोल आएगा अगर मैं ए सारी चीज़ नू e1 लिख दमा, e1 नहीं सीज़ है इसलिए यह नू लिख सकते हैं 4e1, चीक है जी तो corresponding to n is equal to 3 अगर मैं e3 दी value निकाल दी है तो वह थे 3 the square बन जन दी है 3 the square मतलब 9e1 इसे तरह n the value अगर मैं 4 fill कर दी है तो मैरेकोल e4 दी value अंदी है 16e1 चीक है तो इस तरीके नाल मैरेकोल energy या लग-लग values हा रही है ने, but these values are discrete values, these are there is no any continuum here तो it means के जड़ा particle है और यह definite values ने कुछ-कुछ values ने, overlay ID values ने जिवे मैं तो ने हुन्दे निकाल के दिखाया e1, 4e1, 9e1, 16e1 इस तरीके नाल जड़े energy levels ने infinite square well दे, ओ इस तरीके नाल जड़े है तो तुस्सीं लिख देओ अच्छा एक होर गल इदे विच है गी है 0 point energy चीक है 0 point energy मतलब सब तो काट जड़ी energy है वो किन्नी हो सकती है तो minimum allowed value जड़ी हो n is equal to 1 दे corresponding है असी पहले ही बोले है कि n दी जड़ा 0 है वो पर miscible नहीं है तो n दी value अगर 1 है गी है तो अड़ेकोल ता फिर a energy दी value तो इस तरह आ देड़ी energy है अगर 0 energy नहीं हो सकती तो इस तो इस बिल्कुली कंट्रास्ट जड़ा है तो अड़ा classical physics तो तुसी नहीं देख देओ उन में एक बर तो और दुबारा recall करवानी है जड़े classical viewpoint देखे है तो इस पहले बहुत देखे है कि particle move अगर यह दी value 0 है तो particle फिर rest है the particle in box can have any value of energy अगर यह 0 है तो तो particle rest होएगा किसे point उपर अगर यह दी बोल रहे है कि particle दी energy 0 होई नहीं सकती कुछ ना कुछ energy है तो मतलब अगर यह केड़ा particle है और यह सती उपर नहीं हो सकता इस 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 इन total contrast with the explanation है which is which is given from the classical physics तो चलो अगर में जड़ा मॉटिव सीगा energy नहीं है साड़ा साइ जड़ा function है उन्नों निकालना है साइ फंक्शन जड़ा है और अडिकोल हुन तक हो गया है a sin kx सीगा k दी value तुसी फिल कार दो n pi by a तिनाल हो दो एक्स तो a जड़ा function है यह तो अडिकोल बन गया है हुन यह जड़ा function है यह n दे उपप डिपेंड का रहा है मतले बाकी सब चीज़ा क्योंकि n दे उपर देखोगे इसलिए अपना इन्नों si n दे नाल जड़ा हुआ simple जड़ा इन्नों जस्ट रीपर्जेंटी किता है और कुछ नहीं है तो इंसाइड दे बॉक्स a दी वैल जड़ा हुए है तो आउटसाइड दे बॉक्स a दी वैल्यू जीरू है एसी बाउंडी कंडिशन लगा के इसी अएड़ा फंक्शन है और इसी निकाले है हुन इस पूरे फंक्शन दे विचे सिर्फ एक चीज निकालन वाली है विच इस द नॉमलाइजेशन कॉंस्टेंट a तो a जीरूत अड़े कोलो निकलेगा नॉमलाइजेशन कंडिशन नूं लगाएके तो नॉमलाइजेशन कंडिशन की इह है कि जीड़ी ओवर्ल प्रॉबबिलिटी है इस इंफिनिटी टू इंफिनिटी ओ तो अड़े कोले इस केज दे विच मतलब इस केज नी पर्टिक्लरली हर किते वन होनी चाहिए है क्योंकि वन होएगी ता ही असी बोलांगे कि इड़ा फंक्शन है साड़ा ओ नॉमिलाइस्ट है तो एथे दोसी देख सकते हो क्योंकि 0 मत पकी सारे पास से जड़े आउटसाइड जिननावी है सारा एड़ा फंक्शन है वो तो एड़ा 0 है तो इदा मतलब ही है कि एन्नू जदो तुसी सपोज मैं एन्नू एड़ा इंटेग्रल है अन्नू मैं लिख दी है माइनस इंफिनिटी टू जीरो साइएन स्टार साइएन इंफिनिटी गेंग्स प्लस जीरो टू एस इंञा सीन स्टार साइएन ठीक्स प्लस ए तू अगैन जड़ा इंफिनिटी कियोंकि ए देखो माइनस इंफिनिटी टू इन्फिनिटी है तो उन्नू मैं तीन पार्स पिस डिवाईट कर लिया minus infinity to zero, zero to a, तो फिर a तो infinity तक, तो इस तरीक के नाल, a नू में इस तो आण लिख सकती है, हुन इस दी value भी zero है, इस दी value भी zero है, सड़े को सिरफ ऐही वला function बचता है, तो इसलिए उन्हाने direct n चीज़नों इवान जड़ा लिख दिता होया, क्योंकि यह वान है, साइ एन जड़ा हो तो अड़ेकोल ऐ चीज़ गी है, हुन इदा सी साइ एन दा स्टार्ट नाल साइ दो multiply करने मतलब, यह वैसे पूरा really है, तो इसलिए एदा a square, sin square, n pi x bar upon a dx इड़ा, यह सब दी value जड़ी है, और 1 होनी चाहिए है, यह सड़ी condition है, तो इस condition नो फुल्फिल करना है, तो इसलिए सानों सिरफ इंटेग्रेशन जड़ी है, वह सी solve करने है, इंटेग्रेशन सॉल्व करांगे, क्योंकि इदा 2 सी गा, इदा तोड़ेकोल जड़ा है, ओ, इदा a square सी गा, इस standard value of integral हैगी है, a by 2, चेड़ा चीज अथे a हुंद है, उत्थे a by 2 हो जड़ा है, तो a square, क्योंकि इदा a square सीगा, a square multiply by a by 2 is equal to 1, चीक है, तो a value तो अड़ेकोल, इदा साइज हो तोसी लेके जाओ के a by 2 नो 2 by a हो जाएगी, तो इदा साइज है, जड़ा square हो तोड़ा हाफ देवी चेड़ा तोड़े एधे equal to लिखे होया, which is wrong, एधे multiply the sign आना है, तो इस तरीके नाल a दी value तोड़ेकोल अवली आगी, function तोड़ेको सीगा, a sin n by x by upon a, तो a दी value जो जो सीगा, फिल करोगे तोड़ेकोल आजेगा, 2 by a, 1 by 2, मतलब एदा under root, तो sin n by x upon a, तो a तोड़ा जेड़ा है, a क तोड़े complete function जेड़ा है, तो अनों मिल गया है, for a particle in infinite well,